संपत्ति विवाद में दो केस जो है ना वो ज्यादातर किया जाता है, अन्य केस भी होते हैं लेकिन दो केस जो होता है वो ज्यादातर कोर्ट में केस फाइल होता है, वो होता है title suit और ये है partition suit. तो संपत्ति विवाद में यानी आपका जमीन विवाद हो या अन्य कोई प्रॉपर्टी संबंधित विवाद हो तो उसमें ये दो केस के बारे में आपको जो है जानना बेहद जरूरी है। अब जो title suit होता है इसको भी समझेंगे और जो partition suit होता है उसको भी समझेंगे और दोनों में क्या अंतर है इसको भी समझेंगे और दोनों आप कर सकते हैं कि नहीं इसको भी समझेंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं title suit का। मतलब जब भी कोई भी मामला विवाद होता है तो आपको पता होता है कि आप पर title suit कर दिया गया या आप किसी पर title suit कर देते हैं। ठीक है, तो इसका क्या मतलब होता है उस बात को समझिए। देखिए मान लेते हैं ये संपत्ति है, ये जो आप देख रहे हैं ना ये संपत्ति है आपका, ठीक है, ये संपत्ति है और इस संपत्ति पे, इस संपत्ति पे नाम जो है, है ना, नाम जो है तो ये मतलब गड़बड़ी हो गया है। गड़बड़ी होने का मतलब क्या है कि जमीन का टाइटल मेरे पास ही था, अभी नहीं है। बात को समझना है कि जमीन का टाइटल मेरे पास था अभी नहीं है, मतलब मेरे पास था का मतलब हो गया कि मेरा, मेरा जो टाइटल होगा, मेरा जो संपत्ति का टाइटल होगा वो अगर मेरे पिता के नाम पे है, मेरे दादा के नाम पे है तो भी वो मेरा ही होगा। तो संपत्ति का टाइटल आप जो आपके परिवार है, आपके परिवार के नाम पे था लेकिन अब नहीं है, अब वो जो है हट गया है। तो वो यहाँ पे जो है उस केस में आप जो है यानी आपका नाम अभी वर्तमान में नहीं है लेकिन पहले वाला जो था उसमें है, पहले था उसका कागज दस्तावेज है लेकिन अभी नहीं है। तो आपको करना पड़ेगा title suit, और title suit उसके ऊपर करेंगे कि जिसके नाम अभी वर्तमान में है, मतलब वर्तमान में जिसका नाम इस पे आ गया है तो आप title suit करेंगे उसको कि ये तो मेरी प्रॉपर्टी है, आप कैसे लेके रखे हुए हैं या आपके नाम से कैसे है, या तो वो अपने पास भी रखा होगा, जैसे भी दखल करके रखा होगा, है ना, उसका नाम है, दखल करके रखा होगा, तो वही उससे पूछा जाएगा कि आपके पास इसका टाइटल आया कैसे, और टाइटल आता कैसे है। तो टाइटल आता है जब प्रॉपर्टी का नाम जो है यानी उसको ट्रांसफर किया जाता है, और ये ट्रांसफर का प्रोसेस ही है रजिस्ट्री, और रजिस्ट्री करके नाम को ट्रांसफर किया जाता है। इसके अलावा भी ट्रांसफर करने का बहुत सारा तरीका है, वसीयत कर दे, दान कर दे, है ना, ये होता है किसी को सरकार के द्वारा बंदोबस्त कर दे, तो ये पर बंदोबस्त कर दे, तो ये प्रक्रिया है। लेकिन कैसे किया गया, आप तो उसको जानना, जानने का हक है ना कि पुराना टाइटल आपके पास है, अभी दूसरे के पास चला गया, कैसे चला गया, तो वो जानने के लिए आप title suit कर सकते हैं। दूसरा पार्टी को जब नोटिस जाएगा तो वो खुद बताएगा वहां कोर्ट में उसके वकील के द्वारा कि उसके पास वो संपत्ति कैसे आया। ठीक है, अगर आप नहीं जान रहे हैं तो वो खुद बताया है ना, और खुद बताएगा। तो ये title suit. इसके अलावा भी अब ऐसा है कि ऐसा नहीं कि नाम हट जाए। अगर मान लेते हैं आप किसी से जमीन खरीदे, जमीन खरीदे और जमीन का आपको वर्तमान जो है वो पोजीशन दे ही नहीं रहा है, मतलब जमीन कर, खरीद के सब कुछ कटा रहे हैं, रसीद भी कटा रहे हैं, लेकिन आपको उसका पोजीशन दे नहीं रहा है, मतलब आपका जो जमीन है या तो दखल में नहीं है या आपको सही पोजीशन नहीं मिल रहा है, मतलब इस ये बहुत सारे कंडीशन हो सकते हैं कि आपको दखल दिया ही नहीं, रजिस्ट्री हो गया, दाखिल खारिज हो गया, रसीद आप कटा रहे हैं, लेकिन आपको वो पोजीशन नहीं मिला, मतलब, मतलब टाइटल आपके पास है लेकिन वो पोजीशन नहीं है, उस केस में आप title suit करेंगे। और रजिस्ट्री मान लेते हैं जिससे खरीदे आप है ना, आप title suit उसी पे करेंगे कि मेरे पास संपत्ति का ये टाइटल है और हमको अभी तक ये संपत्ति सुपुर्द नहीं किया गया, मतलब आपको वो चीज़ जो है नहीं दिया गया, जबकि रजिस्ट्री करने वक्त ही उसको एक तरह से डायग्राम रिप्रेजेंट कर दिया जाता है कि आप कौन सा संपत्ति, आपका जो नक्शा है, नक्शा के हिसाब से आप संपत्ति कहाँ पे उसको दे रहे हैं, वो डायग्राम का कॉपी भी रजिस्ट्री के कॉपी के साथ अटैच होता है। तो अगर आपके साथ मान लेते हैं ये सारा कुछ करने के बाद पोजीशन नहीं दिया गया है, तो आप कोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं और title suit कर सकते हैं। लेकिन देखिए, title suit जब आप करेंगे ना, तो title suit में कुछ बेसिक कॉस्ट भी आपको पे करने पड़ेंगे, मतलब वो बहुत बड़ा नहीं होता है, है ना, लेकिन जो उसका अपना जो ना जो है कोर्ट का जो नियम है वो वकील से जाके आप समझेंगे और वकील के द्वारा सारा कुछ बता दिया जाएगा, बहुत ज़्यादा नहीं होता है। हाँ, उसके बाद ये हम आपको टोटल नहीं इसलिए नहीं बता सकते हैं कि वो अपना प्रॉपर्टी के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है, तो उस हिसाब से वहाँ पे आपका जो फी शुल्क होगा वो आपको देना, हजार में होता है, लाख में नहीं होता, इस बात को भी समझें। वो, वो डिपेंड करता है लेकिन प्रॉपर्टी के भी, कि प्रॉपर्टी अगर ज़्यादा है तो फिर उसका वो वैल्यूएशन अलग हो सकता है। अब उसके बाद जो आपका वकील का खर्च होगा, इसलिए आप जैसा वकील रखेंगे तो स्टार्टिंग में अगर आप केस फाइल ही कर रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं होता है कि आप सारा कुछ मतलब एक तरह से बेहतर होगा। हाँ, आपके पास अगर मान लेते हैं बी अमाउंट है, पैसा है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप करवा सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप कोई भी वकील से करवा सकते हैं, नए भी आए हैं, वो, वो बिगिनर भी हैं, सीख भी रहे हैं, तो आप उससे करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया title suit का मामला। title suit का मामला का मतलब हो गया कि अभी जमीन जो वर्तमान में है वो आपके नाम से वो टाइटल चल रहा है, आपका नाम है तो भी आप कर सकते हैं, नाम आपका हट गया है मतलब दूसरे गलत तरीके से सर्वे हो गया, आप उसका सुधार नहीं करवा पाए उस समय, या आपको उचित वो मालूम नहीं था उस समय कि इसका सुधार कैसे कराना है, कि उस उस समय कोई ऑनलाइन सिस्टम नहीं था, कोई यातायात का उतना बड़ा साधन नहीं था। उसके अलावा जो दस्तावेज निकालने होते थे तो लोग पहले उसको जाते थे, देखते थे, तो लोग उतना जो है मतलब एजुकेटेड नहीं थे। तो बहुत तरह की बातें हैं, आप अपना दलील में उसको वहां पे डाल सकते हैं, जो कि आपका एक तरह से गड़बड़ी करके आपके साथ कोई फ्रॉड कर लिया और जमीन को जो है दखल कर लिया, आपको जमीन भी वापस मिलेगा, जमीन का सुधार भी होगा, सारा कुछ मिलेगा। अब उसके बाद है कि हम उसमें डिस्कस करने वाले हैं partition suit को। देखिए ये सबसे सस्ता केस है। सस्ता मतलब है कि ये जो है ना आपके पास जो संपत्ति है, आपके परिवार के लोग आपको बेदखल करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी कानून बना दिया गया कि अब परिवार का लोग है, मान लेते हैं संपत्ति का लालच किसको नहीं होता है, बिल्कुल होता है। तो लालच में जब लोग आ जाएंगे, ठीक है, अच्छे लोग भी हैं लेकिन लालची लोग भी हैं, तो अगर लालची लोग आ गए और वो अगर उन अपने लालच के चलते मान लेते हैं कि परदादा के नाम से है या पूरा बहुत बड़ा संपत्ति है, कोई अगर बोले नहीं दो भाई एक साथ मिल गया, एक भाई नहीं देना चाह रहा है, या परिवार में ही है, मतलब ये बड़ा परिवार हो गया, ज्वाइंट फैमिली है, गोतिया के लोग हैं, मतलब आपके फैमिली से वो सारे जुड़े लोग हैं, अगर वो अब जो है आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आपको सही से हिस्सा नहीं दे रहे हैं, जो थोड़ा वर्चस्व टाइप के हैं वो अपना अच्छा अच्छा प्रॉपर्टी ले लिए हैं, तो आपके लिए बनाया गया है ना partition suit. तो partition suit जो है यानी उसी चीज को तो डिवाइड करने का प्रक्रिया है कि अगर आप नहीं देंगे तो वो कानूनन जो है हासिल कर लेगा, अगर आप नहीं देंगे उसको हिस्सा तो, तो पार्टी, partition suit करके आप उसको जो है अपना कानूनी तरीके से हिस्सा ले सकते हैं, अपना शेयर ले सकते हैं। अगर आप जो अभी वर्तमान में आपको शेयर मिला उससे संतुष्ट नहीं है, या जो शेयर मिला वो जो है सही ढंग से नहीं मिला, या आपको शेयर कोई दे ही नहीं रहा है, आपके नाम से जमीन अलग नहीं कर रहा है, आपके नाम से प्रॉपर्टी अलग नहीं कर रहा है, तो आपके लिए है partition suit. आप कोर्ट में जाइए, कोर्ट में partition suit केस फाइल कीजिए। और partition suit का जो कॉस्ट भी मतलब कोर्ट फी भी जो है वो आपका मतलब समझ सकते हैं बहुत कम होता है। बहुत कम मतलब कि मतलब ऐसा नहीं कि आपको दस हजार पंद्रह हजार इसके लिए जमा, मतलब बहुत कम कॉस्ट होता है। सिविल कोर्ट में आप जाएंगे तो वही दो सौ, तीन सौ, चार सौ जो उसका कोर्ट फी होता है। बाकी अपना आपका जो वकील आप जैसा रख रहे हैं उनका जो फी है उसको आपको पे करना पड़ेगा। तो शुरुआती दौर में हम यही सजेस्ट करेंगे कि आप मान लेते हैं बाद में बेहतर वकील उसको जो है रख सकते हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके द्वारा जो वकील किया गया वो सही तरीके से वर्क नहीं कर रहे हैं तो। तो इसलिए देखिए partition suit है और partition suit है मान लेते हैं, तो ये चीज इसमें आप जो है सबसे पहले कि डिवाइड ही करना है तो कोई बड़ा टास्क होता नहीं है, ठीक है। तो इसलिए जो संपत्ति है उसको मान लेते हैं आपका बहुत ज़्यादा संपत्ति है, सारा ये इन्फॉर्मेशन देना है, या आपका मान लेते हैं कुछ उलझा हुआ है, तो आप चाहते हैं तो बेहतर वकील भी रख सकते हैं इसके लिए, ये आप पर डिपेंड करता है आपका कैसा फाइनेंशियल। लेकिन ऐसे बात नहीं है कि कोई भी वकील रहेंगे, नए भी रहते हैं वो भी केस जीतते हैं, और जो आ, मतलब है काफ़ी चले हुए वकील हैं वो भी केस हारते हैं, ये बात आप समझ लीजिए। तो इसलिए वो डिपेंड करता है कि आपका किस टाइप का केस है, केस स्ट्रांग है या नहीं है। तो title suit और partition suit दोनों भी हो सकता है साथ में, ऐसा नहीं है, लेकिन मतलब सुधार कराना है और उसके बाद partition suit है, तो दोनों भी जो है वो साथ, ऐसा नहीं कि चल सकता है, बिल्कुल चल सकता है, ठीक है। तो ये होता है, ये होता है title suit और partition suit. अगर आपका इससे संबंधित या अन्य कोई भी सवाल है आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।